Hey guys, welcome to my new video. आज का इस वीडियो में मैं महेंद्र सिंह धोनी जी का आउटलाइन को स्टेप बाय स्टेप ड्रॉ करके आपको दिखाऊंगा। सो, आप इस वीडियो को प्लीज एंड तक जरूर देखिए। आई होप कि आपको इस वीडियो में बहुत हेल्प मिलेगा। और मैं इस वीडियो में कौन सा मटेरियल को यूज करूंगा वो भी मैं आपको बताऊंगा और उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पर दे दूंगा, आप चाहे तो बाय कर सकते हो। और स्केच को लेकर मेरा चैनल पर और भी बहुत सारा वीडियो है, आप चाहे तो देख सकते हो ट्यूटोरियल्स वीडियो। मैं उसका लिंक वीडियो का लास्ट में और नहीं तो डिस्क्रिप्शन पर भी दे दूंगा, आप चाहे तो देख सकते हो। सो, आप इस वीडियो को प्लीज़ एक लाइक कीजिए, comment कीजिए और शेयर कीजिए और चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए। So now let's start the sketch.
So आप देख सकते हैं कि महेंद्र सिंह धोनी जी का इस फोटो को मैं चूज किया रेफरेंस फोटो का हिसाब से, और ये बहुत अच्छा क्वालिटी का इमेज है, एचडी क्वालिटी का, और आपको कहीं से भी ढूंढने का, ढूंढने को नहीं पड़ेगा। उसका लिंक मेरा डिस्क्रिप्शन पर है, आप डाउनलोड कीजिए और मेरे साथ ही ड्रॉ कीजिए। और इस फोटो को मैं अभी शेयर किया हूँ एक एप्लीकेशन से, आप देख सकते हैं आर्टिस्ट ग्रिड। इस ऐप को आपको डाउनलोड करना है, ये आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। आप देख सकते हैं आर्टिस्ट ग्रिड। उसके बाद जो थ्री डॉट है उसको क्लिक करके सेटिंग पर आपको जाना है, आप देख सकते हैं ऐसे ही। और आप देख सकते हैं कि जो स्क्वायर ग्रिड सेल है उसको आपको टिक करना है और उसके बाद सेव करना है। इससे आपका जो ग्रिड लाइन है वो परफेक्ट स्क्वायर में आएगा, उससे आपको ड्रॉ करने में बहुत इजी होगा।
अभी रेफरेंस फोटो में जो ग्रिड आपको दिख रहा है सेम वही ग्रिड को पेपर के ऊपर मैं ड्रॉ करूंगा। उसके बाद जो आउटलाइन को स्टार्ट करूंगा और ईच बॉक्स को फोर सेंटीमीटर लेके हम पेपर के ऊपर ड्रॉ करेंगे। So now let's start the grid. Grid को मैं बहुत फास्ट से अपलोड किया हूँ, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। आई होप कि आप ड्रॉ कर पाओगे इजीली। मैं आपको बता देता हूँ, ईच बॉक्स फोर सेंटीमीटर लेके मैं ड्रॉ किया हूँ। आप बिल्कुल मेरा साथ ही ड्रॉ कीजिए, उससे क्या होगा आपका जो डाउट है वो वीडियो में भी क्लियर हो जाएगा।
आप देख सकते हैं कि मेरा जो ग्रिड है वो कंप्लीट हो चुका है। अभी मैं इसके ऊपर आउटलाइन को एकदम स्टेप बाय स्टेप ड्रॉ करके आपको दिखाऊंगा। मैं अभी एक मार्क किया वो बॉक्स के ऊपर, क्योंकि मैं वही बॉक्स के ऊपर ही पहले स्टार्ट करूंगा। सेम आप भी मार्क कीजिए जिस बॉक्स के ऊपर आप पहले स्टार्ट करना चाहते हैं। आपको बस रेफरेंस फोटो को अच्छा से ऑब्जर्व करना है कि कौन सा बॉक्स में कौन सा पार्ट है। सेम वही बॉक्स के ऊपर आप सेम वही पार्ट को ड्रॉ कीजिए अच्छा से ऑब्जर्व करके। मैं अभी जो फेस का ओवरऑल स्ट्रक्चर है उसको बना रहा हूँ, उसके बाद आई, नोज, लिप्स, हेयर्स को ड्रॉ करूँगा। आई होप कि आप इजीली ड्रॉ कर पाओगे। सो मैं वीडियो को फास्ट किया हूँ।
मैं अभी हेयर्स को ड्रॉ कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं मेरा जिस बॉक्स के ऊपर हेयर्स है मैं सेम वही बॉक्स के ऊपर ही ड्रॉ कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं कि रेफरेंस फोटो में हेयर्स मेरा फर्स्ट रो में है, मैं सेम वही रो के ऊपर ही हेयर्स को ड्रॉ कर रहा हूँ। शर्ट आपको आपका हिसाब से ड्रॉ करना है, ऐसे नहीं है कि रेफरेंस फोटो में जो है उसको ही उतारना है, आप आपका हिसाब से ड्रॉ कीजिए। बट मैं रेफरेंस फोटो में जो है उसको ही ड्रॉ कर रहा हूँ, आप चाहे तो ड्रॉ कर सकते हो। सो मैं वीडियो को थोड़ा फास्ट कर देता हूँ। आप खुद देख सकते हैं ये कितना इजी मेथड है। बस आपको थोड़ा सा ऑब्जर्व करना है कि कौन सा बॉक्स है, कौन सा लाइन के ऊपर कौन सा पार्ट है, सेम उससे ही आपको ड्रॉ करना है। ये सबसे इजी मेथड है, आप किसी का भी फेस का outline draw कर सकते हो। अभी मैं आई को ड्रॉ कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं, इसलिए मैं फ़ोटो को अच्छा से जूम किया हूँ और सेम जिस बॉक्स के ऊपर ही है आई, सेम वही बॉक्स के ऊपर ही मैं ड्रॉ कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं थर्ड नंबर बॉक्स। आईब्रो तो मेरा कंप्लीट हो चुका है, अभी मैं आई को ड्रॉ कर रहा हूँ। मैं काफ़ी स्लोली स्लोली ड्रॉ कर रहा हूँ, बट वीडियो में थोड़ा फास्ट करके अपलोड किया हूँ, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। आपको भी सेम काफ़ी स्लोली स्लोली ड्रॉ करना है, अच्छा से टाइम देकर outline को बनाना है। सेम आपको दूसरा आई को भी दिखना है कि कौन सा बॉक्स में है, सेम वही बॉक्स के ऊपर ही मैं ड्रॉ कर रहा हूँ जिस बॉक्स के ऊपर रेफरेंस फोटो में है, आप देख सकते हो। नोज जिस लाइन के ऊपर है रेफरेंस फोटो में वो आपको अच्छा से दिख रहा है, सेम मैं वही लाइन के ऊपर ही ड्रॉ कर रहा हूँ। मैं आपको फिर से कह देता हूँ कि उसका जो रेफरेंस फोटो का लिंक मेरा डिस्क्रिप्शन पर है, आप डाउनलोड कीजिए। ये, ये बहुत अच्छा क्वालिटी का इमेज है, उससे हम, हम जो है शेडिंग बहुत अच्छा से कर पाओगे। सो आप उसका रेफरेंस फोटो को डाउनलोड कीजिए। लिप्स और बियर्ड को आई होप कि आप अच्छा से इजीली ड्रॉ कर पाओगे, क्योंकि आपको रेफरेंस फोटो में दिख रहा है कि कौन सा लाइन और कौन सा बॉक्स में है। सेम वही लाइन और बॉक्स के ऊपर ही आपको ड्रॉ करना है। सो आप काफ़ी स्लोली स्लोली ड्रॉ कीजिए, आपका outline जितना परफेक्ट होगा जो शेडिंग आपका उतना ही अच्छा होगा। सो आप रेफरेंस फोटो का अच्छा से ऑब्जर्व करके काफ़ी स्लोली स्लोली ड्रॉ कीजिए। सो गाइस, आप देख सकते हैं कि हमारा जो outline है वो कंप्लीट हो चुका है और मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको शेडिंग करके स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा। सो आप इस वीडियो को प्लीज़ एक like कीजिए, comment कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर नया है तो प्लीज़ SCRIBE करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए। और इस outline को प्लीज़ आप एक बार ज़रूर ट्राई करके मुझे INSTAGRAM पर सेंड कीजिए। मेरा INSTAGRAM आईडी का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पर है, आप ज़रूर चेक कीजिए। So thank you so much for watching, bye.